नमस्कार साथियों, मैं जोगिंद्र सिंह स्वागत करता हूं आपका एक बार फिर आपके अपने ऑनलाइन प्लेटफॉर्म SSC maker पर। जैसा कि आप सभी को पता है, आपकी क्विक रिवीजन की सीरीज जो है ये चल रही है और आज इस सीरीज में जिसको हम पढ़ने वाले हैं वो है सातवाहन वंश। क्या पढ़ेंगे आज? जिसे हम पढ़ने वाले हैं वह है आपका सातवाहन वंश, ये याद रखिएगा। अब हम इसे में जो भी इंपॉर्टेंट आपके आज जो फैक्ट हैं जो आपके एग्जाम में आते हैं उन सभी को हम जो है एक इस छोटी सी दो मिनट की वीडियो में देखेंगे। उम्मीद यही है मेरी आपसे कि आप लोग पेन पेपर लेकर बैठेंगे, इंटरेस्टिंग वे में इसे हम करेंगे और आप इसे लिख भी लेंगे जिससे कि रिवीजन में आसानी हो जाए। छोटी वीडियो है तो दिक्कत भी नहीं होगी, आप इसे दो बार, तीन बार, चार बार आराम से देख सकते हैं। ठीक है, सातवाहन वंश ये मौर्यों के बाद जो वंश आया था वह मौर्योत्तर वंश में है। मौर्यों के बाद ब्राह्मण वंश आए थे जिनमें कण्व और शुंग वंश थे और उसके बाद एक था सातवाहन वंश। तो सातवाहन वंश के बारे में हम यहाँ देखने वाले हैं। याद रखिएगा इसका संस्थापक कौन था? तो इस वंश का जो संस्थापक था वह था सिमुक। कौन था? यह था सिमुक। यह याद रखिएगा। सिमुक ने हत्या की थी किसकी? तो याद रखिएगा इसने हत्या की थी सुशर्मा की। किसकी? इसने हत्या की थी सुशर्मा की, जो कि कण्व वंश से संबंधित था। किससे संबंधित था? जो कि कण्व वंश से संबंधित था। उसकी हत्या करके जो है इसने सातवाहन वंश की स्थापना की थी। याद रखिएगा इसने अपनी राजधानी किसे बनाया था? तो याद रखिएगा इसने अपनी जो राजधानी है ये बनाया था प्रतिष्ठान को। किसको? प्रतिष्ठान को, जो कि है आज वर्तमान में कहां पर? महाराष्ट्र में। साथ में याद रखिएगा ये जो प्रतिष्ठान है ये किस नदी के किनारे था? तो ये गोदावरी नदी के किनारे था। किसके? गोदावरी नदी के किनारे यह था, तो ये याद रखिएगा। ठीक है, अच्छा अगला अगर हम बात करें इसके प्रमुख शासकों की तो कौन कौन से शासक थे इसमें प्रमुख, मैं यहां लिख देता हूं। ठीक है, चलो यहां करते हैं, इतने में आ नहीं पाएगा, आ, इस ओर लिख देता हूं, है ना, ऊपर की ओर, जिससे कि यहां मैं लिख देता हूं जिससे आपको दिक्कत नहीं होगी। उधर वहां अटक जाएगा मामला तो दिक्कत हो जाएगी, है ना। यहां से लिखना शुरू कर रहा हूं मैं। ठीक है, कौन कौन थे? तो याद रखिएगा पहले तो थे सिमुक, ठीक है, इसके बाद सातकर्णी, ठीक, फिर कौन आए? तो याद रखिएगा फिर आए gautamiputra satkarni, ठीक, इसके बाद कौन है? तो याद रखिएगा इसके बाद है वशिष्ठी पुत्र, एक हैं पुलुमावी, पुलुमावी, ठीक, और इसके बाद हैं आपके यज्ञश्री सातकर्णी। कौन है? यज्ञश्री सातकर्णी। यहां आप देख रहे हैं गौतमी पुत्र लिखा है, वशिष्ठी पुत्र लिखा है। जो आ, सातवाहन के शासक थे वो अक्सर अपने नाम से पहले अपनी मां का नाम जो है प्रयोग करते थे। जैसे सात जो सातकर्णी है इनकी मां का नाम गौतमी था, इसलिए gautamiputra satkarni. ठीक है, ये मैंने इसलिए बताया है क्योंकि नीचे मैं आपको कुछ बताने वाला हूं। ठीक है, और वो क्या, वो ये कि इन शासकों में एक शासक हुए हैं सातकर्णी। कौन हुए हैं? एक शासक हुए हैं सातकर्णी। इन्होंने दो आ, मतलब यज्ञ किए हैं, जिनमें से सातकर्णी द्वारा दो यज्ञ किए गए हैं अश्वमेघ। कौन से? दो अश्वमेघ यज्ञ किए गए हैं, ठीक। और एक यज्ञ इनके द्वारा किया गया है राजसूर्य, राजसूय यज्ञ, ठीक है। ये दो यज्ञ जो हैं ये इनके द्वारा किए गए हैं, ठीक है। अच्छा, अब एक जो आपसे इसके बारे में पूछता है वो पूछता है कि आ, इन्होंने ना भूदान मतलब भूमि का जो है ये आ, अनुदान इनके समय में प्रारंभ हुआ, इसका उल्लेख किसमें मिलता है? तो याद रखिएगा इसका उल्लेख मिलता है नाना घाट अभिलेख में। किसमें? नाना घाट अभिलेख। नाना घाट अभिलेख किससे संबंधित है? कई बार आपसे यही पूछ लेता है कि नाना घाट अभिलेख जो है ये किस वंश से संबंधित है, तो याद रखिएगा सातवाहन वंश से जो है ये संबंधित है। और इसमें भूदान, भूदान का क्या है, भूदान का उल्लेख जो है इस अभिलेख में है, तो ये आपको याद रखना है। कौन सा? नाना घाट अभिलेख, ठीक है। अच्छा, एक बात और याद रखिएगा, इस नाना घाट अभिलेख में अश्वमेघ यज्ञ के समय, ठीक है, इसी अभिलेख में क्या है, इसी अभिलेख में अश्वमेघ यज्ञ, अश्वमेघ यज्ञ के समय जो है एक गांव को दान में देने का, एक गांव दान में देने का उल्लेख जो है इसमें है, तो ये याद रखिएगा, ठीक है। एक गांव का दान देने का उल्लेख जो है इसमें है, ये आपको याद रखना है, ठीक है। याद रखिएगा इनके समय सिक्के किस किस के थे, इन्होंने जो सिक्के प्रारंभ किए थे वो कौन कौन से सिक्के इन्होंने चलाए थे, तो देखो इन्होंने सोने के सिक्के चलाए थे, ठीक है, चांदी के सिक्के चलाए थे। अब ये तो जाहिर सी बात है सोने चांदी के सिक्के इन्होंने चलाए होंगे, पर हम इसे यहां क्यों लिख रहे हैं, क्योंकि इन्होंने शीशे के सिक्के भी चलाए थे। किसके?
शीशे के सिक्के जो है ये इन्होंने चलाए थे। बहुत आपके एग्जाम में पूछा जाता है कि शीशे के सिक्के किसने चलाए, और जितने भी सिक्के इन्होंने चलाए इनमें सर्वाधिक सिक्के इसी के थे। जितने भी सिक्के इन्होंने चलाए इनमें जो सर्वाधिक सिक्के थे ये इन्हीं के थे, मतलब शीशे के थे, ये आपको याद रखना है। इसके अलावा इन्होंने जो सिक्के चलाए हैं ये चलाए हैं पोटीन के, ठीक है, और चलाए हैं कांसे के, और किसके, और कांसे के सिक्कों का प्रचलन इनके समय में था। लेकिन एक और इंटरेस्टिंग चीज जो आपको यहां जाननी है वो ये, शीशे के सिक्के ढालने के लिए शीशा ये कहां से मंगाते थे? तो याद रखिएगा शीशा जो ये प्रदान मतलब प्राप्त करते थे, ये शीशा प्राप्त किया जाता था या आता था इनके लिए रोम से। ये रोम से उस शीशे को मंगाते थे। कहां से मंगाते थे? रोम से। ये नीचे हो सकता है आपको दिखना रहा हो, पर मैंने बोला है ये है एक गांव एक गांव दान देने का उल्लेख, और ये है शीशा प्राप्त होता है कहां से? रोम से, ठीक है। कहां से प्राप्त होता है? ये प्राप्त होता है रोम से, ठीक है। भूमि, मैंने अभी अभी आपको बताया भूमि अनुदान का प्रारंभ इन्हीं के समय से हुआ था। मैं लिख देता हूं इससे कि आप भूले ना, ठीक है। भूमि अनुदान का प्रारंभ का प्रारंभ इन्हीं के समय से हुआ है, ये आपको याद रखना है, ठीक है। अच्छा, अब क्या रह गया, याद रखिएगा जो सातवाहन थे, कौन थे? ये ज्यादा दूर हो जाएगा ना, जगह कम है। जो सातवाहन थे इनके बारे में आपको याद रखना है कि जो ग्रामीण क्षेत्र, इनके यहां ऐसे नहीं याद रखते, इसे ऐसे याद रखते हैं। इनके यहां पर एक पद देखने को मिलता था जिसको कहते थे गौलमिक। किसे क्या कहते थे? जिसको कहा जाता था गौलमिक। गौलमिक क्या है? गौलमिक है एक पद, है ना, किससे संबंधित है, क्या ये करता था? ये प्रशासन करता था। क्या करता था? ये प्रशासन करता था, लेकिन किस क्षेत्र पर? तो याद रखिएगा ग्रामीण क्षेत्रों में। किसमें? ग्रामीण क्षेत्रों में प्रशासन का कार्य या प्रशासन देखने का कार्य इसका था। ग्रामीण क्षेत्रों में प्रशासन देखने का कार्य जो है ये इसी का था। प्रशासन का कार्य जो है ये इसी का था। एक चीज और याद रखिएगा, जो गौलमिक पद है या जो गौलमिक है ये एक छोटी सैनिक टुकड़ी का प्रधान हुआ करता था। क्या था? एक, लिख देता हूं मैं यहां, एक छोटी सैनिक टुकड़ी, एक छोटी सैनिक टुकड़ी का प्रधान, एक छोटी सैनिक टुकड़ी का क्या हुआ करता था? एक छोटी सैनिक टुकड़ी का ये प्रधान हुआ करता था, ये याद रखिएगा। इनके समय में स्थापत्य क्या क्या है, क्या क्या इनके समय में हुआ है, ठीक है। तो देखो जो कार्ले का चैत्य, कई बार आपके एग्जाम में आता है कार्ले का चैत्य, क्या कार्ले का चैत्य, ये तो आप समझते हैं ना, चैत्य और विहार, ये जैन और बौद्ध धर्म में है, स्पेशली बौद्ध धर्म में। चैत्य होता था जहां बौद्ध लोग अब पूजा पाठ किया करते थे, विहार होता था जहां बौद्ध लोग जो है आराम या विश्राम किया करते थे। विश्राम वाला है आपका विहार, और चैत्य है जहां पर वो पूजा पाठ करते थे। तो कार्ले का चैत्य जो है वो इन्हीं के समय में बना है। दूसरी चीज याद रखिएगा, एक अमरावती शैली थी स्थापत्य की, स्थापत्य की अमरावती शैली, इसका विकास भी इन्हीं के समय में हुआ था। इसका जो विकास है ये भी इन्हीं के समय में हुआ था, ये आपको याद रखना है, ठीक है। अच्छा, अब यहां पर आपको ये यार जगह कम पड़ गई, रोज जगह कम पड़ जाती है, हद है। अच्छा देखो यहां पर मैं लिख देता हूं आपका, है ना, यहां नहीं उधर लिखते हैं, आ, हाँ उसको बाद में लिखेंगे, पहले इसे लिखते हैं। देखो याद रखिएगा, जो सातवाहन वंश है, जो सातवाहन वंश है, इन्हें उत्तर व दक्षिण भारत का सेतु, या या कहते हैं उत्तर व दक्षिण भारत के लिए सेतु का कार्य, के लिए सेतु का कार्य इन्होंने किया था। अगर कभी भी पूछे आपसे कि मौर्योत्तर समय में उत्तर और दक्षिण भारत के बीच सेतु का कार्य करने वाले कौन थे, तो याद रखिएगा सातवाहन ही थे। कौन थे? ये सातवाहन थे। इनके समय में प्रसिद्ध साहित्यकार कौन कौन थे? इनके समय में प्रसिद्ध साहित्यकार ये कौन थे? दो साहित्यकार इनके समय में प्रसिद्ध थे, जिनमें से एक कौन थे? एक थे हाल। कौन थे? एक आपको याद रखना है, एक थे हाल, जिन्होंने क्या लिखी है? जिन्होंने लिखी थी गाथा सप्तशती, ठीक है, क्या याद रखिएगा? याद रखिएगा इन्होंने लिखी थी गाथा सप्तशती। और दूसरे कौन थे? दूसरे थे गुढ़ाढ्य। कौन थे? दूसरे थे, इससे लिखता हूं मैं, गुढ़ाढ्य, ये दूसरे साहित्यकार थे, गुढ़ाढ्य, ठीक है। कौन थे? गुढ़ाढ्य। इन्होंने क्या लिखा है? तो याद रखिएगा इन्होंने लिखा है बृहत कथा। इन्होंने क्या लिखा है? इन्होंने लिखा है बृहत कथा। अब मैं एक बार देख लूं कहीं कुछ छूट तो नहीं गया है ना। अच्छा, संस्थापक हो गया, राजधानी हो गई, सातकर्णी हो गए, इन्होंने दो राजसूय अश्वमेध किए, वो नाना घाट हो गया, सिक्के हो गए, भूमि अनुदान का प्रारंभ हो गया, गोलमिक हो गया, स्थापत्य हो गया, सेतु हो गया, प्रमुख शासक हो गए इनके और साहित्यकार हो गए। चलिए ऑलमोस्ट जो है सब हो गया, ठीक है। तो ये था क्या, ये है आपके सातवाहन। क्या है ये है अपने सातवाहन, जिससे संबंधित आपके ये आज के सारा जितना भी सातवाहन से रिलेटेड जितना भी फैक्ट है वो आपको इस वीडियो में मिल जाएगा। ये वीडियो आपकी उसके लिए सफिशिएंट है, ठीक है। तो ये जो इनिशिएटिव है आप लोगों के लिए स्टार्ट किया गया है आपके एग्जाम को देखते हुए, एक छोटी सी वीडियो जिसमें एक टॉपिक को कंप्लीट किया जाए माइंड मैप के जरिए। बस ये है कि ये इनिशिएटिव चालू रहे या इसे मैं और आगे बढ़ाऊं, इसके लिए आप लोगों को मेरा साथ देना है। और वो आप ऐसे दे सकते हैं, इसे लाइक कीजिए और इसे शेयर कीजिए, अपने दोस्त भाई बंधु सभी के साथ शेयर कीजिए जहां तक आप इसे शेयर कर सकते हैं, जिससे कि और भी बच्चे इसके साथ जुड़ें। और जो इसका एक तरह कहते हैं ना, एक इनिशिएटिव सफल हो जाता है तब जब ज़्यादा से ज़्यादा लोग उसके साथ जुड़ते हैं, और ये इनिशिएटिव भी सफल तभी होगा जब आप ज़्यादा से ज़्यादा बच्चे जो है इसके साथ जुड़ेंगे। तो आज का ये यहीं खत्म करते हैं। चलिए नेक्स्ट जो आपके टॉपिक के साथ मिलते हैं, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।